Hello friends, welcome back to my channel. आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ आलू की ऐसी रेसिपी जिसे आपने एक बार बना लिया ना, वो आपकी फेवरेट हो जाएगी। एकदम क्रिस्पी चटपटी मसालेदार और स्पेशल चटनी के साथ में ट्राई ज़रूर करना। तो यहाँ पर हमने लिया है हरा धनिया, तो ये हमने हंड्रेड ग्राम के करीब हरा धनिया लिया है, जिसे हमने वॉश कर लिया है। हमने लिए हैं चार से पाँच हरी मिर्च। आपको इसमें डालना है नमक, साथ में जाएगा जीरा वन थर्ड स्पून और चार से पाँच पिंच हींग और एक नींबू का रस आपको इसमें डाल देना है। साथ में डालना है थोड़ा सा पानी और बस पीस कर तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर ये हमारी हरे धनिया की चटनी बनकर तैयार हो गई है। अब आपको चाहिए आलू, तो ये हमने कुछ कच्चे आलू लिए हैं। यहाँ पर ना या तो आपको ये छोटे साइज़ के आलू मिल जाए, नहीं मिलते हैं यदि बड़े साइज़ के आलू है ना, तो आप बीच में से उसको इस तरीके से सिंपली कट कर लेना बस। तो यहाँ पर आलू हमारे पास तैयार है। अब आपको क्या करना है, नाइफ़ या फिर फोक की हेल्प से आपको इसे इस तरीके से करना है ताकि जब हम इसको फ्राई करेंगे ना तो ये अंदर तक अच्छे से सिक जाएगा। और इस तरीके से करके आप इसको पानी में ही डालते जाना और सभी आलूओं को आपको इस तरीके से करना है। तो यहाँ पर कढ़ाई में हमने ऑयल लिया है। ऑयल का टेम्परेचर स्टार्टिंग में होना चाहिए मीडियम टू हाई। पहले इसको थोड़ी देर सिकने देना और फिर आप फ्लेम को लो टू मीडियम करना और फिर आप इसमें डाल देना थोड़ी सी हल्दी। इससे क्या होगा, इसका कलर थोड़ा सा येलो हो जाएगा और दिखने में अच्छा लगता है, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए आलूओं को ना आपको अच्छे से पकाना है, इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस ये अंदर तक अच्छे से सिक जाना चाहिए, कच्चा नहीं होना चाहिए और ओवर मत करना, आलू मैश नहीं होना चाहिए, यानी ओवर आप इसको फ्राई मत करना। तो यहाँ पर ये हो गया है, इसे अलग प्लेट में हम निकाल लेते हैं और यहाँ पर ना आप इसको इस तरीके से चेक भी कर सकते हैं। तो ये वाले आलू भी निकाल लिए, अब इनको आप थोड़ा सा ठंडा होने देना। कटोरी में आप लेना सफ़ेद नमक, इसमें जाएगा थोड़ा सा ये काला नमक, वही जाएगा इसमें लाल मिर्च पाउडर, इसी के साथ में जाएगा इसमें ये चाट मसाला, ये है भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर और ये आमचूर पाउडर, गरम मसाला इसमें जाएगा और ये थोड़ा सा हल्दी पाउडर हल्का सा कलर चेंज करने के लिए। सभी चीज़ों को अच्छे से आपको मिक्स करना। तो यहाँ पर जितना आप आलू बना रहे हैं ना उसी हिसाब से मसाले लें। अब ये आलू थोड़ा सा ठंडा हो गया है, कटोरी की हेल्प से आपको इसे हल्के हाथ से प्रेस करना है। ये इस तरीके से टूटना नहीं चाहिए, इतना करना है। तो यहाँ पर सभी आलूओं को हम इस तरीके से कर लेंगे।
तो यहाँ पर हम सभी आलूओं को इस तरीके से हल्के हाथ से प्रेस करके इसके क्रैक्स निकल आने चाहिए। ये इस तरीके से हमने तैयार कर लिए हैं। अब आपको कढ़ाई में इसको वापस से फ्राई करना है, बट बहुत ध्यान रखना है ये ऑयल का टेम्परेचर अच्छा गर्म होना चाहिए। इतना गर्म होना चाहिए कि इसमें से धुआँ निकालना चाहिए। यदि ऑयल का टेम्परेचर कम होगा ना तो क्या होगा, ये आलू है ना उतने क्रिस्पी नहीं बनेंगे और ये ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेंगे। और यहाँ पर जब तक ये सिक्कर थोड़ा सा सेट नहीं हो जाते तब तक आप इसको पलटना नहीं। जब ये सिक्कर थोड़ा सा सेट हो जाएँगे ना तो आप इसको पलट देना आराम से, ये टूटेंगे नहीं। और बस आप इसे फुल फ्लेम पर ही होने देना। ये बहुत क्रिस्पी बनते हैं। आप इसको ना ढककर मत रखना, सेकने के बाद में ऐसे ही रहने देना। तो यहाँ पर ये सिक्कर तैयार हो गए हैं, दिखने से ही पता चल रहा है कितना क्रिस्पी बने हैं। तो निकाल लेते हैं इसे। आपको पैन में लेना है एक चम्मच बटर, हल्का सा गर्म होने देना और ये मसाला ना एक साथ पूरा नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके डालना जितना आप आलू बना रहे हैं उसके हिसाब से। और बस आपको इसे हल्का सा मिक्स करना है और जो आलू हमने तैयार करके रखे हैं वो इसमें डाल देने हैं। और बस आपको इतना करना है कि ये जो मसाले हैं ना वो इन आलूओं में अच्छे से कोट हो जाए बस। बाकी यदि आपको मसाला कम लगता है तो मसाला आप इसमें और डाल सकते हैं, अलग से खाते वक्त भी डाल सकते हैं, क्योंकि ड्राई मसाला है, ख़राब होता नहीं है, कितने भी टाइम के लिए रखो। तो यहाँ पर ये आलू तैयार है और ये रही जी अपनी स्पेशल चटनी चटपटी और साथ में है कुरकुरे आलू। और ये ना बेस्ट कॉम्बिनेशन है। तो इसके ऊपर आप थोड़ा सा जो हमने मसाला बना के रखा था वो डाल देना, चाहे तो थोड़े से चिली फ्लेक्स और हरा धनिया आप इसके ऊपर डाल देना। और यहाँ पर लास्ट में आप डालना ये नींबू का रस। तो बस यहाँ पर ये तैयार हो गए हैं हमारे चटपटे क्रिस्पी मसालेदार आलू, एकदम बेस्ट कॉम्बो है, ज़रूर ट्राई करना। यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलना। Thank you.